तो इस वीडियो में हम बात करेंगे आपको बताएंगे कुछ न्यूज जो टेक से लेटर है तो चलिए सबसे पहले बात अपना वाइफाई कॉलिंग सिस्टम लाँच कर दिया है डेली के अंदर और कुछ फोन्स हैं उसमें उन्होंने उसको बिल्ड किया है जैसे समसंग का ह एपल फोन में चल रहा था लेकिन अब उन्होंने समसंग के कुछ फोन से आपका नाम लेता हूं आप उसको देखिए समसंग एस टेन प्लस समसंग 10E 1 प्लस 6 एड वन प्लस 6T यह दिली के अंदर इन्हों लाँच कर दिया इसका फाइदा क्या होगा जैसे आप कमपनी में ह अप घर में है। घर में कंदर Wi-Fi होता है। तो आप के पास अगर BALANSE नहीं है तो आप Company से Company कंदर जितने workers हैं, आप उनको बता सकते हैं, उनको call कर सकते हैं उनको wise message भेज़ सकते हैं। इस इसमें को आपको recharge की ज़रूद हम पढ़ीगे। आपको extra app की ज़रूद नहीं पड़ेगी आपको extra scene की ज़रूद नहीं पड़ेगी तो यह बहुत ही अच्छा system में launch की है अभी इसका trial चल रहा है और कुछ महीनों के अंदर यह सारे phones में available है यह बहुत ही अच्छा system Samsung Galaxy S11 जो 2020 में launch होने वाला है जिसकी कीमत लगबग 84,000 होगा और इसकी बैटरी 5000 mAh 8 GB RAM और 128 GB internal storage और 108 MP camera है Mi Note 10 launch होने वाला है जिसकी कीमत लगबग 24,000 है और इसकी 6 GB RAM और 128 GB internal storage अगर आप android phone यूज़ करते हैं तो आपके mobile में अगर यह app होगा best fortune explorer आप इसको uninstall करते हैं क्यूंकि इससे virus बहुत ज़दा फैल रहा है जब आप इसको install करते हैं बहुत ज़दा इसके complaint आई है कि बहुत ज़दा एड़ आने लगते हैं तीन तीन चार चार पांच पांच एड़ एक बार गी आने लगते हैं तो आप इसको install कर दीजिए नहीं तो आपके mobile में wireless हावाई का phone launch होने वाला है हावाई P40 और हावाई P40 Pro मार्च में launch होने वाला है इसके बारे में आपको में review क्योंगा